तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का राजस्तान 360 चैनल पर अगर आप लोगों को शब्सक्राइब नहीं किया तो शब्सक्राइब जुरूर कर ले हम यहां पर आप लोगों को पता है ऑ्रोजानव के एक्जाम के लिए आपर गर्षाइबने रिए स्पिर। में clear कर सकते हैं साथ इसाथ जो है पोल्स में participate करके अपने answers को दे सकते हैं सारे के सारे जो courses available होते हैं वो structured course होते हैं मतलब कि complete syllabus की preparation आपको यहाँ पर करवाई जाती हैं और live test and quizzes आपको यहाँ पर unlimited available होते हैं ताकि आप time to time जो है आपने आपको evaluate कर सकते हैं कि आपकी preparation जो है वो किस direction में चल रही है तो अपनी preparation को जाचने के लिए अब live test and mock test जो है आप टाइम टो टाइम डे unlimited access मतलब कि जितने भी educators है राजस्तान एजांत में मतलब आर्पी category में सारे के सारे educators को आप unlimited time access कर पाएंगे साथ ही one time जब आप payment कर जैसे कि आरेस का रीट का पठवार का पुलिस का और भी कोई भी जो भी एक्जाम राजस्तान कि में होते है राजस्तान सरकार के द्वारा जो है आयोजित करवाए जाते हैं उन सभी के बारे में जो है आपको यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन में जो है पूरी complete detail मिलेगी 10vv referral code का यूज कर सकते हैं आप 10% discount पाने के लिए फ्री कोर्स और प्लस कोर्स में जो है यहाँ पर difference है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्लस कोर्स में आपको जो है complete syllabus करवाए जाता है फ्री कोर्स में नौट्स आपको यहाँ पर available होंगे और regular doubt clearing sessions by a top educators तो इंडिया के जो top educators है उनके द्वारा जो है regular doubt clearing sessions आपको यहाँ पर time to time available होते रहते हैं प्री special classes को unlock करने के लिए आप प्ले श्टोर पर जाकर अनकेटमिक लंडिंग आपको इंस्टॉल कीजिए और वहाँ पर referral code 10VV का यूज करके free special plan को जो है free plan को आप अनलोग कर सकते हैं खुद को register करने के बाद में मेरा suggestion आप लोगों को यह रहता कि one year या two year का subscription ले क्यों वन year या two year के subscription की price जो है हमारे इतनी कोई जादा नहीं है 7000 रुपे मातर एक साल की और 8400 रुपे जो है आपर दो साल की लेकिन अगर उसमें भी अगर आप 10VV referral code का यूज कर लेते हैं तो आपके उसमें भी 10% discount हो जाएगा और 6300 रुपे और 7560 रुपे और आपने जो है पहले जो special classes में coins जो earn की है वो coins भी हापर आप जो है redeem कर सकत है और वो no cost IAMI है अतिरिक्त बुक्तान आपको नहीं करना है उतना ही बुक्तान करना है जितना कि आपको करना चाहिए तो no cost IAMI है तो आप वहाँ पर इसको भी ले सकते हैं तो चलिए start करते हैं हम आज की class को तो आज की हमारे जो पहला प्रस्ण है वह है राजस्तान में वनों की कमी का प्रमुक्त कारण है राजस्तान में वनों की कमी का प्रमुक्त कारण क्या है वो बताना आप लोगों को यहापर तो राजस्तान में वनों की कमी का प्रमुख कारण क्या है राजस्तान में वनों की कमी का प्रमुख कारण क्या अगर हम यह आपर बात करें तो पुसु चारण से संबन देता है नेश्ट अगर राजस्तान के माउंट आवू को पारिस्तिती की सवेदन सील शेत्र कब गोशित किया गया? पारिस्तिती की सवेदन सील शेत्र जो है आपर गोशित किया जाता है दो जालाट इंपोटेंट प्रशन हो सकता है इन चीज का जुरूर ध्यान रखें आपसे जो है कभी भी एक्जाम में पूछा जा सकता है त्यंदुपत्य का राष्ट्री गरण किस वर्स किया गया? तो कौन से वर्स में जो है राजस्तान में त्यंदुपत्य का लाष्ट्री गरण जो है आप पर कर दिया जाता है नेशनलाजेशन 1967, 1974, 1988 और 2000 जो हो जाना जो क्लास का टाइमिंग है वो आप लोगों को पता होगा नहीं पता है तो में आपको बता देता हो आपके लिए मॉक्तर स्रीज आपसे स्टार्ट हो गई है उससे पहले जो है त्वी कोर्स जो हमेंने करवाया है तो इसी प्लेश्ट में आपको थैंदुपत्य कोर्स अवेलेबल जो है अपने अधिकार शित्र में जो ले लेती है या पर और आप लोग को पता होगा तेंदु पत्ते का उपियोग जो है बीडी का जो पत्ता होता है उसमें तेंदु का पत्ता ही जो उपियोग में लाया जाता है सागवान मुक्यत राजस्तान के किस जिले में सरवादिक मिलते हैं सागवान जो है राजस्तान के किस जिले में सरवादिक मिलते हैं उदेपूर, डुंगरपूर, चित्तोडगर उदेपूर, बासवडा जालावाड और सिरोई उदेपूर तो यहाँ पर सागवान जो है राजस्तान की किस जिले में सरवादिक पाए जाते हैं यह आप लोग उसे पूछा गया है सागवान जो है राजस्तान के दुंगरपूर और उधरपूर जिले में सरवाधिक मातरा में पाई जाते हैं और single district की अगर हम बात करें तो आप जयरू द्यान रिखने के उसका है बासवड़ा single district की बात करें जिले की तो आपका बासवड़ा होगा हर्दे रोग के लिए निम्नलिकित में से कौन सी वनस्पती उप्योगत है क्या किस मनुस्पती का उप्योग लिया जाता है काली मुशली, सालर, अर्जुन और संक पुस्पि रिदे रोग के लिए इन में से कौन सी वनस्पती उप्योगत है तो यहाँ पर अर्जुन वनस्पति जो है रिदे रोग के लिए उप्युकत है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है सुस्क सागवान वन राजस्तान के दक्षिनी भाग में पाए जाते है सुस्क कटी बंदि वन राजस्तान के जो है 58.19 सित्रफल पर पाए जाते है मिस्टित पत्रजडवाले वन जो है 50-80 cm वर्षा होती है और उप्रोक्त सभी तीक है आपको टाइमर जो है मैं आपको वापस बता देता हूँ अब आप कर लीजे सुस्क सागवान वन जो है राजस्तान के दक्षिनी भाग में पाए जाते है सुस्क कटी बंदी वन जो है राज्य के 58.19 पर्सेंटेज शेत्रफल पर इस्थित है मिस्टित वन पत्जडवाले वन जो है यापर 50-80 cm तक है और कुप्योक्त सभी तो यहापर सारे के सारे स्टेट्मेंट जो है हमारे यहापर एकदम सही है D is the right answer सबसे कम वन शेत्र जो है राजस्तान के किस जिले में तो राजस्तान के कौन सा जिला है जहापर सबसे कम वन शेत्र पाए जाता है जैसल मेर बिकानेर चूरू और जुन्जुनू सबसे कम वन शेत्र जो है राजस्तान के कौन से जिले में पाए जाता है जैसल मेर बिकानेर चूरू और जुन्जुनू सबसे वन शेत्र जो है यहापर कम चूरू जिले में पाए जाता है जय विवित्ता दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रेल, 28 जन्वरी, 15 माई, 15 फर्वरी और 22 माई जय विवित्ता दिवस जो है आपर जय विवित्ता दिवस जो है कब मनाया जाता है? आप लोग से पूछा गया है? 22 अप्रेल को, 28 जन्वरी को, 15 फर्वरी को, 22 माई को तो 22 माई को जय विवित्ता दिवस आपका यहाँ पर मनाया जाता है निमनलिकित कथनों में से कौन सा कथन सकती है? जो true statement है उसके बारे में आपको बताना है वन भूमी को बांदे रखते हैं, दूसरा वन बाढ़ को नियंतित कर मिट्टी के कटाव को रोकते हैं तीसरा वायू के बाहाव को नियंतित करते हैं और चौथा वन वायू को प्रदूस्वन रहित और स्वच्छ रखते हैं और पांच वा वन मानो जीवन के लिए बेहद उपियोगी है तो इसमें से कौन सा statement जो है हमारा सही होगा? वो आपको बताना है A, B और E, B option क्याता है A, B, D और E, C क्याता है B, C, D और D क्याता है All of the Above या A, B, C, D, E तो यहापर fourth statement जो है हमारे यहापर सही है, चारो के चारो जो है हमारे कतन सही है राजिस्तान सरकार के द्वारा पहली वन निती का अनुमोधन कब किया गया? तो राजिस्तान सरकार जो है यहापर पहली वन निती का अनुमोधन कब करती है? सितंबर 2011 में, अगस्त 2010 में, मार्श 2011 में और परवरी 2010 में राजिस्तान सरकार के द्वारा जो है पहली वन निती का अनुमोधन कब किया जाता है? तो राजस्तान सरकार के द्वारा यहाँ पर पहली वन नीती की अगर हम बात करें तो फरवरी 2010 में जो है उसका अनुमोदन किया जाता है राजस्तान में वन मंदलो की संख्या कितनी है आठ, दस, बारह और चौदे राजस्तान में वन मंदलों की संक्या की अगर हम बात करें तो 12 वन मंदल है राजस्तान में कुल नेश्टोशन, बबूल के व्रक्स को किस प्रकार के वन मिलते हैं? नेश्टोशन, बबूल के वन मिलते हैं? नेश्टोशन, बबूल के वन मिलते हैं? निम्न मेंसे किस जगे पर पाया जाता है? खस वो पामरोजा जो है, कहा पाया जाता है? नाथ द्वारा, लाठी शेत्र, भरतपुर शेत्र, नाधपुर शेत्र. तो कॉन सी जगे पर एक ख़स और पाम रोजा जो है आपर, हमको मिलता है, किस जगे पर मिलता है इन में से, तो ख़स और पाम रोजा जो है ऊफ् Guinness वह परतपूरल में मिलता है, C statement जो है हमारे हैं, C option जो है हमारा सही है, रोहिडा नामक Evrax, निमनलिकित में से, कहा पर बहुतायत में पाये जाता है तो रोहिडा जो है कहा पर बहुतायत में पाये जाता है ठीक है तो भवतायत में कर पाया जाता है तो रहेडार नामक वरक्स जो है रजस्तान में से तो राजस्तान का कौछ मिलता है नाम से जानते हैं तो वह कौन सा वरक्ष है जिसे हम जंगल की ज्वाला के नाम से जानते हैं तो रायस्तान का वरक्ष जो है पलास जो है यहाँ पर जंगल की ज्वाला के नाम से हम उसको जानते हैं पलास किस जिलो के समूँ में अधिक्तम वन शेत्र पाये जाता है तो राज्तान के जिलो का वह कौन सा शेत्र है वन शेत्र है जहाँ पर अधिक्तम वन शेत्र पाये जाता है सबसे अधिक वन मिलते हैं बारा, उदेपूर, चित्तोडगट, भरतपूर, जालावाड, कोटा, करोली, सिरोई, डुंगरपूर, बासवड़ा, ध्वालपूर और राजसमन. तो कौन सा वर शेत्र है, जहाँ पर जो है, सरवादिक मात्रा में जो है, वन शेत्र पाया जाता है, तो वह वन शेत्र जो है, बारा, उदेपूर और चित्तोडगट, एस दराइट उप्सन, एस दराइट, एस दराइट उप्सन. नेट, आदिवाशियों का कल्प वरक्स कहलाता है, तो कौन सा इन में से जो है, आदिवाशियों का कल्प वरक्स कहलाता है, किस वरक्स को आदिवाशियों का कल्प वरक्स, काफी बार जो है, इस प्रस्न को पूछा जा चुका है, ठीक है, कभी भी जो है, इस प्रस्न को सकता है, तो यह important प्रशन है, तो important जो प्रशन होते हैं, उनको जरूर दिहां रिखे, तो आदीवाषू का कल्प रुक्स की अगर हमें आपर बात करें, तो किसको कहा गया है? महुँआ को कहा गया है, ठीके तो मुहा जो रक्स है उसको आदिवासु का कल्प रक्स कहा गया है खेजडी का पौदा किस वंस का है किस वंस का है हमारा खेजडी का पौदा तेंक्टोरिया, प्रोसुपिज, सिनरेरिया और इंडिका खेजडी का पौदा जो है अपर किस वंस का है तिंक्टोरिया, प्रोसपिस और सिनेरिया, सिनेरेरिया भी होता है, लिखाब आपको, सिनेरेरिया और इंडिका, आप लोगों को बता होगा, खेजडी के पौदे का जो पूरा नाम है, प्रोसपोसिस, सिनेरिया ही नाम है, ठीक है, तो यहाँ पर सिनेरिया वंस का यह पौद के संदरता के नाम से हम जानते हैं धाक पलास और्केड और जाबुआ यहाफ पर कौन से है जिसको जंगल की संदरता के नाम जानते हैं वह आरकेड C is the right answer, Archid Sir हमारा सभी answer है जंगल की आग के नाम से पसित्ध पौदा कौन सा है रोहिडा, पलास, आर्किड और जाबुआ किसको जो है जंगल की आग के नाम से हम जानते हैं तो जंगल की आग के नाम से अभी हमने जश्ट पेश से थोड़े दिर पहले ही प्रस्न किया था मारा जो है, पलास जो है जंगल की आग के नाम से जाना जाता है राजिस्तान में सागवान के उत्पादन में निरंतर हरास हो रहा है भारत में सागवान के उत्पादन में निरंतर कमी हो रही है ऐसे में राजस्तान जो है आसा की किरन बनकर आदा है राजस्तान में सागवान के व्रक्सार ओपन है तो उप्युक्त जिले कौन सा है लाठी शेत्र के सभी जिले बासवड़ा ढूंगरपूर और उदेपूर रेसल में बॉइकानेर और स्री गंगानगर टाइम कम मिलाथ मैं आपको लिए वापस यापर टाइम कर देता हूं तो राजस्तान में सागवान के भारत में सागवान के उत्पादन में तो कम होती है लेकिन यहाँ पर कौन सी जगह है तो उसके अगर हम बात करें तो बासवड़ा ढूंगरपूर और उदेपूर हमारा यहाँ पर सही आंसर है राजस्तान में लकड़ी की इदन की लकड़ी वो कोईला बनाने के लिए सरवादिक प्रयोग में लाए जाने वाली लकड़ी कौन सी है तो वो कौन सी लकड़ी है जो सरवादिक प्रयोग में लाए जाती है धौकड़ा, सरकंड़ा, सुकिवी गास की लकड़ी और सुकिव तो भी शेवनकास, तो राजस्तान में जो है वह कौन सी है जो सरवादिक उपयोग में लाए जाती है कोईला वा इदन की लगड़ी के लिए, तो वह है हमारी धोकड़ा की जो लगड़ी है उसका प्रेयोग में लाए जाता है, राजस्तान राज्य के एक उत्पादों में त्यंदू उत्पाद जो है लगुवन उपज तथा आय प्राप्ति का प्रमुक्ष रोथ है, इसका राश्टी करण जो है आपर कब किया गया? तो राजस्तान राज्य के एक उत्पादों में जो त्यंदू पत्ता है, लगुवन उपज के रूप में आय प्राप्ति का भी एक प्रमुक्ष रोथ है, इसका राश्टी करण जो है कब किया जाता है? तो 1974 में जो है इसका राश्टी करण किया जाता है, सेवन गास किस जाती की होती है? सिडिकुस, लसित्रूस, सिनरेरिया और उप्रवक्त में से कोई नहीं है, सेवन गास जो है आपर किस जाती की होती है? सेवन गास जो है हमारी आपर सिडिकुस जाती की होती है? A is the right answer. 2010 में राजस्तान वन वा परियावरण नीती को गोसित करने वाला देश का पहला राजिय बना था और इस नीती के तहट कितने वर्ग किलोमेटर अतिरिक्त शित्रफल में एक विक्सित किये जाने का लक्षे रखा गया? 45,000 हेक्टेर, 74,000 हेक्टेर, 45,000 वर्ग किलोमेटर और उप्रोक्त में से कोई नीती है? तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो 45,000 वर्ग किलोमेटर जो है हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा, C is the right आंसर, आबु परवत को परियावर्ण सविदन सील सेत्र गोसित करने के लिए भारत सरकार के द्वारा अधी सूचना कब जा रही होगी? सारी डेट जो है 25 जून है 2010, 1999, 2009 और 2012 तो यहाँ पर अधी सूचना जो है आपर कब गोसित होती है? 25 जून 2009 को जो है यहाँ पर अधी सूचना जारी होती है? शेत्र फल की रष्टी से गाजिस्तान भारत का सबसे बड़ा क्रसी जो है जलवायू खंड है ठीक है? गाजिस्तान का जो सबसे बड़ा क्रसी जलवायू खंड जो है आपर कौन सा है? तो वह बताना है आपको बाड संभावी पूर्वी मैदान, आद्र दक्षिनी मैदान, सिंचित उत्री पच्छी में मैदान और स्टुस्क पच्छी में मैदान तो सेत्रफल की रश्टी से सबसे बड़ा क्रसी जलवायू खंड जो है वो कौन सा है? तो सेत्रफल की रश्टी से अगर हम यह आपर बात करें तो पच्छी में सुस्क मैदान आप लोगों को पता है सबसे बड़ा है करीवन जो है 61% सेत्रफल जो है राजस्थान का वो गेड़ता है जलवायू वेता बलादी मील कोपेन जो है कहा से थे हैं अमेरिका जर्मनी इंग्लेंड और फ्रांस बलादी मील जो कौपेन थे वो कहा से थे हैं तो व्लादी मीर कोपिन जो थे हैं वो जर्मनी से थे हैं B is the right answer राजस्तान में सरवादिक वज्र तूफान किन जिलों में आते हैं कौन से जिले हैं जहाँ पर सरवादिक व्रज्र तूफान आते हैं तो राजस्तान के कौन से जिले हैं जहाँ पर सरवादिक व्रज्र तूफान आते हैं तो उसकी अगर हम बात करें तो जालावाद और जैपूर जिले हैं जहाँ पर व्रज्र तूफान आते हैं तो A is the right answer A जिनोंने भी answer दिया है वो हमारा सही है राजिस्तान के पूर्वी और दक्षिनी पूर्वी भागों में जून जुलाई के महीनों में आने वाले तुफानों को किस नाम से जानते हैं तो राजिस्तान के पूर्वी और दक्षिनी पूर्वी भागों में जो जून जुलाई में जो तुफान आते हैं तो यहाँ पर वही हो गई पिछले वाली बात, पिछले पस्न वाली तो जैपूर और जालावाड में जो तूफान आते हैं, पूर्वी और दक्षिन पूर्वी भागों में, तो उसको ब्रज्र तूफान के नाम सेम उसको जानते हैं। राजस्तान में मांसून के प्रवेश की सामान्य तिथी जो है क्या मानी जाती हैं। राज्य में वर्षा के दिनों की संक्या वर्ष भर में कितनी हैं। जून माह में राजस्तान के उत्री पश्चिमी भाग में नियून दाब रहने का प्रमुक कारण क्या है। कम दाब का रहने का प्रमुक कारण क्या है जो जून में राजस्तान के उत्री पश्चिमी भाग में रहता है। उसका प्रमुक कारण सूरी तब की अधिक प्राप्ति वा समुदेतल से दूरी, सूरी तब की कम प्राप्ति वा समुदेतल से दूरी, सूरी तब की अधिकता और समुदेतल से नजदी की और सूरी तब की कम प्राप्ति और समुदेतल से नजदी की। ठीक है टाइमर जो है मैं आपके लिए वापस बता देता हूं तो यहां पर अगर हम बात करें तो जनवरी महा में जो है नून दाब रहने का प्रमुक कारण क्या है तो जनवरी महा में जून दाब रहने का प्रमुक कारण सूर्य तब की अधिक प्राप्ति और समुन देतल से दूरी ए जो हमारा स्टेटमेंट है वो हमारा सही आंसर है नेक्स्ट बीड़्यू एच ड़्यू जलवायू प्रदेश में निम्ना मैसे कौन से जिले आता है तो कौन से जिले जो है बीड़्यू एच ड़्यू शेत्र गंतरगत आते हैं जैसलमेर, बिकानेर और स्री गंगानगर ए जिन्होंने भी आंसर दिया है वो हमारा सही आंसर है दाजे का सबसे अतियात्र जिला कौन सा है इन में से कौन सा जो है राजस्तान का सबसे अतियात्र जिला है कोटा, बारा, बुंदी और जालावाड, कौन सा अतियातर जिला है, उसकी अगर हम बात करें, तो वो है हमारा, कोटा, बारा, बुंदी और जालावाड में से जालावाड, जालावाड जिला जो है राजस्थान का अतियातर जिला है, EAD जलवायू जो है कहा पर पाई जाती है कौन सा सेत्र है जहाँ पर EAD प्रकार की जलवायू पाई जाती है बाडमेर जसलमेर में अलवर भरतपूर में टॉंक कोटा में और कोटा बूंडिन तो EAD प्रकार की जलवायू जो हमको कहा मिलती है वो मिलती हमको बाडमेर और जैसलमेर सीतरितु में सरवादिक फ्लैमिंगो जो है किस जील में आते हैं सामबर जील, जैसमंद जील, खीचन और राजसमंद सीतरितु में सरवादिक फ्लैमिंगो जो है किस जीलिक में आते हैं राजस्थान की सांबर जील में आते हैं, जैस समंद जील में आते हैं, फीचन में आते हैं या फिर राजसमंद में आते हैं तो सरवाधिक जो है आपर फ्लेमिंगो सांबर जील में आते है, यह इस दे राइट आंशर, यह हमारा यापर सही आंशर है नेक्ट कोशन, 19 अप्रेल 2017 को राजस्तान सरकार ने उदेपूर की कौन सी जील को संदक्सित गोशित कर दिया तो राजस्तान की वह कौन सी जील है जिसको उदेपूर सरकार आपर संदक्सित करती है तो 19 अप्रिल 2017 को जायसतान सरकार जो है यहापर उदेपूर की कौनसी जील को सन्रक्सित गोशित करती है तो यहाँ पर उदेपूर की उदेशागर जील को यहाँ पर संग्रस्त गोशित करती है। Next question, किस जील का निर्मान काक्णी नदी के द्वारा होता है? कौन सी जील है उसका निर्मान काक्णी नदी के द्वारा होता है? बूज जील, फाइसागर जील, पचपदरा जील और कोलायत तो इन चारों में से वह कौन सी जील है जिसका निर्माण बूज नदी के द्वारा होता है तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो वह बूज जूइल है जिसका निर्माण आपर कांकनी नदी के द्वारा होता है और आज का महारा अंतिन प्रस्न जो है छत्र विलास नामक जील किस जिले में इस्थित है जट्र विलास नामक जील जो है आपर कौन से जिले के अंतरज़द इस्तित है बारह लं mono चट्र विलास नामक जील जो है किस जिले में इस्तित है तो उमीद करता हूँ लोह पसंद आया होगा लेक्सर पसंद आया हूँ तो लाइक और शेर जो है इसमें जरूर करें अपने फ्रैंड और 3 special classes जो है आपको यहाँ पर अविलेबल हो जाएंगे तो उम्मिद करता हूं लेक्चर पसंद आया होगा थैंक्यू सो मच्छ थैंक्स अलोट बाइ टेक केर लोगा